नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M.S.SSC NOTES में। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं UPTET 2023 के बारे में। जो बच्चे सीटेट का एग्ज़ाम दिए होंगे, आंसर की मिलाए होंगे, काफ़ी बच्चे होंगे जिनका दुर्भाग्यवश नहीं हो पाया सीटेट में, काफ़ी बच्चे होंगे जिनका हो गया है और नंबर कम है, है ना। तो इसके लिए आगे क्या कर सकते हैं, तो आगे का जो अगर रास्ता देखा जाए तो यूपी टेट का जो फॉर्म है वे आने वाला है, ठीक है। तो इस साल जो यूपी टेट होगा उसमें आप लोग बैठकर आपकी एलिजिबिलिटी वाला टेस्ट आपको क्वालिफाई कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आने वाली जो वैकेंसी है, यानी जो सुपर टेट आने वाला होगा, तो उसमें आप एलिजिबल हो जाएंगे। और ये भी एक आप तय समझिएगा कि सुपर टेट से पहले यूपी टेट आएगा, ठीक है। तो पहले जितने लोगों का अगर सी टेट नहीं निकला है, वो ये सोच रहे हैं कि अब मेरा सुपर टेट में क्या होगा, तो वो पैनिक होने की जरूरत नहीं है। यूपी टेट आएगा, उसके लिए तैयारी शुरू कर दें और अभी से तैयारी शुरू कर दें, ठीक है। काफ़ी बच्चों का क्वेश्चन होता है कि सर हमने इतना पढ़ा या ऐसे किया फिर भी मेरा सी टेट नहीं निकला, या नहीं निकलने के पीछे का कारण क्या है। वैसे सामने मैंने कई बच्चों से बात किया तो उन्होंने खुद बताया, उनका कहना यह था कि सर तैयारी करना हम लोग let start करते हैं। लेट स्टार्ट करने का मतलब कि जैसे फॉर्म आया, NOTIFICATION आया, ठीक है, फॉर्म हम भर दिया, फाइनल हो गया, उसके बाद लगा कि हाँ महीने भर या पंद्रह दिन दस दिन रह गया है, तब थोड़ा सा पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है। तो या तो बहुत ब्रिलियंट हो तब तो निकल जाएगा, अगर एज अ एवरेज स्टूडेंट में आते हैं तब कोशिश करना चाहिए कि हमें लगातार पढ़ना चाहिए। फॉर्म आए जब भी आएगा उसका इंतजार करने से अच्छा है जब हमें हमारा टारगेट पता है कि ये करना है तो उसके बारे में उसको पढ़ के खाली कर देना चाहिए, ठीक है। यानी सिर्फ रिवीजन रिवीजन रह जाए, यानी मेन मेन चीजें आपको पढ़ के समाप्त कर देनी चाहिए पहली चीज, ठीक है। तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखेंगे कि कभी भी किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए इंतजार नहीं करना है, उसके लिए आप कंटिन्यू पढ़ते रहें, धीरे धीरे पढ़ते रहें, ठीक है। अब चलिए थोड़ा सा पैटर्न के बारे में समझ लेते हैं। तो पैटर्न की बात करेंगे तो पैटर्न में हमारा आप लोग को पता है पांच विषय आते हैं, हिंदी हो गया, इंग्लिश या संस्कृत, मैथ्स, सीडीपी और ईवीएस। ये पेपर वन की बात हो गई, ठीक है। तो सभी तीस तीस नंबर के होते हैं, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं डेढ़ सौ नंबर के, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, पेपर अभी तक ऑफलाइन होता आया है, अब आगे भी संभावना यही है कि ऑफलाइन ही होगा, ठीक। और एक बात ये चल रही है कि जो नया शिक्षा आयोग बनेगा है ना यूपी में, उसमें बोला जा रहा है कि जो नई सुपर टेट की भर्ती आएगी उसमें वन बाई फोर्थ मार्क्स इसके भी ऐड होंगे, ऐसी संभावना जताई जा रही है। तो देखिए वो भी फिक्स नहीं है कि हो ही सक हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन हमें अपनी तरफ से प्रिपेयर रहना है, तो हमें ऐसी कोशिश करनी है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छे नंबर लेके आए हैं। तो आज मैं अपने कुछ पिछले पाँच छः सालों के अनुभव आपके साथ साझा करूंगा या अपने एग्जाम के बारे में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इसको निकालना आसान है।
ठीक है, चीजें आसान है लेकिन क्या तरीका हो सकता है उसको समझेंगे। ठीक है, तो पहले तो आप ये समझिएगा कि आपको सबसे पहले क्या करना है। सबसे पहले आपको करना है कि आपको प्रीवियस ईयर जितने भी हुए हैं 2011 से लेके अब तक जितने भी एग्जाम हुए हैं सबको पढ़ लेना है। ठीक है, पढ़ना कैसे है, पहले कहेंगे अरे यार कुछ आ ही नहीं रहा है तो प्रीवियस ईयर कैसे लगाएंगे। नहीं, ये मानसिकता मत रखिए, पहले प्रीवियस ईयर उठाइए, उसमें से देखिए कि किस प्रकार से कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। एक पेपर लीजिए और प्रीवियस ईयर लीजिए। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर में वैसे हिंदी आपने उठाया, ठीक है, तो हिंदी में देख लीजिए कि 2011 में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा है। जैसे आपको समास का एक क्वेश्चन दिख गया तो उस पेपर में लिख दीजिए हिंदी में समास। ठीक है, फिर अगर आपको संधि का क्वेश्चन दिख गया तो उसमें लिख दीजिए संधि। उसके बाद अगर आपको संज्ञा या विशेषण से संबंधित मिल गया तो आप उसमें लिख दीजिए विशेषण। ठीक है, उसी तरीके से मैथ्स का पेपर खुला है तो मैथ्स में अगर आपको देखे गया कि प्रॉफिट लॉस से क्वेश्चन आया है तो उसमें लिख दीजिए लाभ हानि। मतलब ऐसे ही देखिए कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस बन रहे हैं और ऐसे करके सभी सेट्स के लिए बना लीजिए। और उसमें से जो कॉमन है, यानी हर साल जहां जहां से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं कि यहां से तो क्वेश्चन आते ही हैं, उन टॉपिक्स की आप प्रॉपर नोट्स बनाइए, उसकी तैयारी करिए। नहीं समझ में आ रहा है, कहीं वीडियोस है वीडियोस देखिए, कहीं कोर्स ले रखा है कोर्स में पढ़िए, उसके बारे में प्रॉपर तरीके से पढ़िए, एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी बनाइए। ठीक है, कि जो जो चीजें इंपॉर्टेंट है, जो जो चीजें एग्जाम में आती हैं या जो जो चैप्टर्स बार बार पूछे जाते हैं उनको एकदम अच्छे से तैयार करके कंप्लीट कर लेना है, ताकि वहां से कभी भी क्वेश्चन आए जो कि आपने पता कर लिया है कि बार बार आते ही हैं, आएंगे ही, जिसकी संभावना हो जाती है कि आएंगे ही, तो आप उसको कंप्लीट कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद एक प्रॉपर शॉर्ट नोट तैयार कर लीजिए, वीडियो बना के या वीडियो मतलब देखने के बाद पढ़ के उसको समझ के उसकी प्रॉपर एक नोट्स तैयार कर लीजिए। ठीक है, हमारे द्वारा भी कोर्सेज चलाए जाते हैं जिनको अगर प्रॉपर तरीके से, जैसे ये सारी एनालिसिस आप अपने से करेंगे कर लेंगे तो अच्छी बात है। अगर फिर भी कहीं दिक्कत आती है या कुछ भी समस्या होती है तो हमारी जो टीम है वे ऑलरेडी एनालाइज करके प्रॉपर तरीके से उसी तरीके से टॉपिक वाइज वीडियोस आपको प्रोवाइड करती है, लाइव क्लासेस प्रोवाइड करती है, जो कि हमारे कोर्सेज में भी होता है। और प्रीवियस ईयर की प्रैक्टिस हम लोग यहाँ पर यूट्यूब पे कराते ही हैं, आपके चैनल पे यहाँ पर होती है। तो अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, डेली आपको यहाँ पे क्लासेस मिलती रहेंगी। ठीक है, बहुत बच्चे पीडीएफ नोट्स या शॉर्ट नोट्स के बारे में मांगते हैं या कोर्सेज से संबंधित जानकारी चाहते हैं, तो यहाँ पर जो नंबर दे रखा है मैं फिर से लिख दे रहा हूँ यहाँ पे तिरासी बयासी इक्यानवे तेईस बासठ, इस नंबर को आप नोट कर लीजिएगा। कभी भी जरूरत पड़े या कभी भी ऐसा लगे कि हाँ हमें कोर्स या नोट्स की जरूरत है तो आप इस नंबर पे कॉल करके व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप प्राप्त करने का प्रोसेस पूछ सकते हैं। लेकिन अगर आप खुद से सक्षम हैं तो कोई आवश्यकता नहीं, आपको कोई कोचिंग कोई आ, कोई भी कोर्स लेने की आवश्यकता नहीं अगर आप खुद से पढ़ने के लिए सक्षम हैं। लेकिन रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो गाइड ले सकते हैं, ठीक है, मतलब गाइडेंस ले सकते हैं। अगला है मॉडल पेपर की बात करेंगे।
ठीक है, आपके पास एक अच्छा मॉडल पेपर, अच्छी किताब का मॉडल पेपर होना चाहिए, यानी प्रैक्टिस सेट्स होना चाहिए कह लीजिए, या यूं कह लीजिए कि एक मॉक टेस्ट होना चाहिए आपके पास, जिसमें आप प्रॉपर तरीके से प्रैक्टिस करते रहें, लगातार प्रैक्टिस करते चले जाएं, ठीक है। जिससे क्या होगा कि चीजें आपकी क्लियर होती चली जाएंगी कि आपने जो ऊपर पढ़ रखा है या जो आपने टॉपिक्स बना रखे हैं वे चीजें यहाँ पे क्लियर हो रही हैं। अगर इसमें कुछ नई चीज मिलती है तो उसको आप लोग सीख लीजिए, पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है, जिससे आप एग्जाम में बैठे तो आप पूरे तरीके से एकदम कॉन्फिडेंस के साथ बैठेंगे, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए और इस तरीके से आपको शुरुआत करनी चाहिए, क्योंकि देखिए सबसे ज्यादा डर लगता है कि शुरुआत कैसे करें, है ना। काफी बच्चों का ये होता है कि भाई शुरुआत कैसे करें, शुरुआत का आज से करेंगे, कल से करेंगे, परसों करेंगे, टालते जाते हैं, कुछ डर होने की वजह से टालते जाते हैं, अरे यार कैसे शुरू करें, चलो कल से करेंगे, कैसे शुरू करें, चलो कल से करेंगे, अरे ये काम आ गया, वो काम आ गया, खुद से बहाने बनाने लगते हैं खुद के लिए। ये सच है, है ना। आप लोग बताइएगा मैं सच बोल रहा हूँ या झूठ बोल रहा हूँ, ठीक है, कमेंट करके। तो ये बात है, तो टालिए नहीं, शुरू करिए प्रीवियस ईयर से, ठीक है, प्रीवियस ईयर उठाइए, वहां से शुरू करिए। बाकी यूट्यूब पे हमारे द्वारा फ्री प्रैक्टिस कराई जाती है, प्रीवियस ईयर रिवीजन करवाया जाता है, मॉडल पेपर चलता है, तो यहाँ पर रेगुलर क्लास लेते रहे, ठीक है। और अगर कंप्लीट बैच चाहते हैं, कंप्लीट पूरी तरीके से पढ़ना चाहते हैं, मतलब चाहते हो कि एक एक चीज, एक एक पॉइंट को पकड़ा जाए, सारी चीजें एकदम डिटेल में आपको गाइड किया जाए प्रॉपर तरीके से, आपको मतलब हर एक तरीके से हर फील्ड में आपके साथ खड़ा रहा जाए, तो उसके लिए आप हमारे कोर्सेज के साथ जुड़ सकते हैं। जो नया कोर्स हमारा आता रहता है और इसमें शायद आया भी है, है ना, एक नया कोर्स लॉन्च है जिसका नाम है टारगेट Uptet 2023 के नाम से। तो उसमें अगर ज्वाइन लेना है तो इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, व्हाट्सएप पर मैसेज कर लीजिए, आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, ठीक है। मैं अपना कुछ एक छोटा सा एक्सपीरियंस बताऊंगा, एक मिनट और लगेगा, ठीक है। तो कोशिश किया करें कि आपके तीन ऐसे, देखो पांच सब्जेक्ट्स होते हैं तो तीन ऐसे सब्जेक्ट्स होने चाहिए जिन पे आपकी कमांड अच्छी हो, ठीक है, आपकी पकड़ बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तीन विषय ऐसे हो जिसमें से आपका पकड़ एकदम अच्छा हो, यानी वो नब्बे नंबर, और दो विषय ऐसे हो जो एवरेज हो, यानी जो साठ नंबर का है, तो इससे आप क्या कर सकते हो, नब्बे में नब्बे पूरा ले आने की कोशिश करिए और साठ में से कितना भी होगी चालीस पचास तक ले आने की कोशिश करेंगे। जब आप टारगेट 140 तक का रखेंगे, 135 तक का रखेंगे, तब आपके 120 के ऊपर बनने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अगर टारगेट ही कम रख लिए, शुरुआत में ही 110 या 115 रख लिए या 100 रख लिए या पासिंग के लिए रख लिए, तब मुश्किल हो सकता है, तब आप सोचोगे कि यार इतना ही है। तो टारगेट बड़ा रखोगे तब आप वहां तक पहुंचने की कोशिश करोगे, ठीक है। तो ये बात होती है, ठीक। तो ये एक छोटी सी टिप्स थी। बाकी वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी क्लासेस चलती रहती है, सब्सक्राइब जरूर कर ले चैनल को, शेयर करते रहें अपने सभी मित्रों तक, और मिलते हैं हम लोग अपनी अगली क्लास में। तब तक के लिए सभी बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।